पंद्रह लोग अरेस्ट हो चुके हैं, जो भी लोग बचे हुए हैं उनको जल्द से जल्द अरेस्ट करके नहीं आएगा वो Paswan है और हमारे नेता Paswan है, इसलिए Paswan को नहीं कुछ होगा, ऐसा कतई कुछ भी नहीं होने वाला है।
जी।
अपराधी सिर्फ अपराधी है और अपराधी को सजा मिलेगा, एकमात्र उपाय है अपराधी को सजा मिलेगा तभी।
आपको बता दें लगातार नवादा की घटना आपको दिखाने का प्रयास कर रहे हैं। बहुत सारे नेतागण यहाँ आ रहे हैं जो दुखी पीड़ित परिवारों से मिल रहे हैं और अभी हमारे साथ लोजपा के बहुत सारे नेतागण आए हैं, इनसे बातचीत करते हैं। क्या नाम हुआ सर आपका?
मेरा नाम रमेश कुमार है, मैं लोजपा रामविलास का नवादा का जिला प्रभारी हूँ।
जी।
घटना की जानकारी जैसे ही मिली, हमारे पार्टी से एक प्रतिनिधिमंडल कल भी इस स्थल का दौरा करके गए और हम लोगों ने सरकार से यथासंभव मदद करने की गुजारिश की। जैसा कभी हम देख भी पा रहे हैं कि प्रशासन की ओर से रहने की व्यवस्था की गई है, टेंट तिरपाल लगाया गया है, भोजन की व्यवस्था की गई है, तीनों टाइम भोजन मिल रहा है।
जी।
इन सारी व्यवस्थाओं के बावजूद अपराधियों द्वारा जो इस तरह की घटनाओं का अंजाम दिया गया, इसके लिए मैं घटक दल होने के नाते भी माननीय मुख्यमंत्री जी से विशेष आग्रह करता हूं कि दोषियों पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई हो।
जी।
पंद्रह लोग अरेस्ट हो चुके हैं, जो भी लोग बचे हुए हैं उनको जल्द से जल्द अरेस्ट करके और जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी इनके ऊपर कार्रवाई करके इनको सजा दिलाया जाए।
जी। सर देखा जा रहा है bihar में हर जगह देखा जाए दलित समाज के लोग रहते हैं, कहीं पुल के नीचे, नाला के बगल में, नहर के बगल में रहते हैं सर, लेकिन इनका आवाज़ कोई नहीं उठा। बार बार इनको हर जगह देखते होंगे सर, कहीं ना कहीं कहीं भगाया जा रहा है, मारा जा रहा है, पीटा जा रहा है। सर दलित लोग के साथ ऐसा कब तक चलता रहेगा?
नहीं नहीं, हमारी पार्टी तो दलितों के लिए ही आवाज़ उठाने के लिए हमारी पार्टी का निर्माण ही हुआ था। हमारे जब स्वर्गीय रामविलास Paswan जी ने दलितों के विकास के लिए ही, दलितों, पिछड़ों, अल्पसंख्यकों, वंचितों के विकास के लिए उन्होंने पार्टी की स्थापना की थी। और जिस दिन से पार्टी बनी है सन 2000 से, हम लोग की पार्टी लगातार दलितों को उत्थान के लिए काम कर रही है।
जी।
थोड़ा समय लगेगा, बहुत हद तक हम लोगों ने अपने उद्देश्य में सफलता प्राप्त किया है और आने वाले समय में निश्चित रूप से बहुत जल्द ही सारे दलितों को, वंचितों को मुख्य धारा से जोड़ने में जितनी भी हम लोग कोशिश हो सकेगी उतनी कोशिश करेंगे और बहुत जल्दी मुख्य धारा में जोड़ देंगे।
सर आप जैसे कि बोले कि जब से लोजपा रामविलास का गठन हुआ है दलितों का आवाज़ बना है सर, लेकिन उसके बाद भी दलितों का आवाज़ कोई क्यों नहीं सुन रहा है सर? अभी देखिए अस्सी घर जला गया, उसमें एक मारा भी गया शायद, एक कोई चंदन क्या नाम था उनका, और उसके बाद भी यहाँ पे जितने भी आते आश्वासन देते हैं कि जल्द इनका हो जाएगा, हर चीज़ इनके लिए तत्पर रहेगा, लेकिन कुछ नहीं है सर। लोग कहते हैं दलित के लिए प्रधानमंत्री आवास योजना, मुख्यमंत्री आवास योजना हर जगह बनाया गया, लेकिन यहाँ पर एक बार नज़र घुमा ली सर, एक भी ऐसा घर नहीं दिखेगा जो कि प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत बना गया। क्या लग रहा है ये सब पेपर पर होता है या फिर दलित को मिलता भी है?
नहीं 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 नहीं, दलितों को निश्चित रूप से मिलता है। कई प्रधानमंत्री आवास योजना, ठीक है, यहाँ हो सकता है कि यहाँ नहीं मिल पाया, अभी क्रम में मिलने क्रम में इनकी सूची थोड़ी पीछे रह गई, लेकिन दलितों को आवास, करोड़ों आवास मिला है दलितों को प्रधानमंत्री आवास योजना का तहत।
कहाँ है सर? एक भी नहीं दिख रहा है सर। हाँ। सर आप बोल रहे हैं पीछे ही लोग बोल रहे हैं हम लोग पचास साल से यहाँ हम लोग रह रहे हैं लेकिन अभी तक नहीं मिला है।
भाई ये आवेदन इन लोगों ने दिया नहीं दिया, थोड़ा विषय वस्तु पे पीछे से थोड़ा जानकारी लेनी पड़ेगी।
जी।
निश्चित रूप से यदि प्रयास किया गया होगा तो इनको आवास मिलेगा, यदि प्रयास ही नहीं किए होंगे, आवेदन नहीं दिए होंगे प्रशासन को, प्रशासन को रिक्वेस्ट नहीं भेजा होगा, तो इसी कारण से ये पीछे रह गया। अदरवाइज देखिए, प्रधानमंत्री आवास योजना मुझे लगता है कि दो करोड़ आवास तो पिछले पाँच साल में दिया गया है।
आपके पार्टी के जो प्रमुख है ये चिराग पासवान, प्रधानमंत्री का हनुमान कहे जाते हैं, क्या लग रहा है इस घटना स्थल पर ये पहुंचेंगे और इस जैसे कहते हैं कि हम दलित के नेता हैं, दलित के लिए हम आवाज़ उठाते हैं और इस दलित के लिए यहाँ आएंगे और लगता है कि इन लोग के उचित जो न्याय होगा दिलाने का काम करें।
देखिए, हमारे नेता आदरणीय चिराग पासवान जी ने ट्वीट भी किया है कि बहुत जल्द वो घटनास्थल का दौरा करेंगे और सिर्फ दौरा ही नहीं करेंगे, यथासंभव उनसे जितनी मदद हो सकेगी उतनी मदद करेंगे।
जी।
जितना मदद सरकार से वो करवा पाएंगे वो सरकार से कराएंगे। बहुत जल्द स्थल का दौरा भी करेंगे, ऐसा उन्होंने स्वयं अपने ट्वीट में भी लिखा है।
सर एक चीज़ और पूछना चाहते हैं, जो घटना को अंजाम देने वाला नंदू पासवान का नाम आता है, उनसे भी कहा जा रहा है कि वो भी दलित हैं, तो दोनों तरफ दलित है और कहा रहा है कि वो पासवान समाज से आते हैं और पासवान समाज का नेता चिराग पासवान को मानते हैं। और क्या लग रहा है कि अब इनको न्याय में थोड़ा दिक्कत होगी, क्या लग रहा है उच्च स्तरीय इसका जांच हो, कौन है दोषी, बहुत सारे सवाल निकल के आ रहे हैं सर।
देखिए, पहली बात तो मैं आपसे बताना चाहूँगा, अपराधियों की कोई जाति नहीं होती है।
जी।
अपराधियों को जाति, समाज, समुदाय, धर्म में बांधने का प्रयास मत कीजिए।
जी।
अपराधी सिर्फ अपराधी हैं, चाहे वो किसी भी जाति के हों, वो पासवान हो, मांझी हो, भूमिहार हो, राजपूत हो, ब्राह्मण हो, रविदास हो, कोई भी हो।
जी।
अपराधियों की जाति सिर्फ और सिर्फ अपराधी है। वो किसी भी जाति का होगा, उसको सजा मिलेगा। इससे थोड़ा सा भी, थोड़ा सा भी प्रभाव जाति का नहीं पड़ेगा। हमारे नेता चिराग पासवान जी कभी भी सिर्फ जाति की बात नहीं करते हैं, जमात की बात करते हैं। और अपराधियों को चाहे किसी भी जाति का हो, सजा दिलाने के लिए जिस हद तक जाना होगा हम लोगों को जाएंगे और इसमें कहीं कोई इम्पैक्ट नहीं आएगा कि वो पासवान है और हमारे नेता पासवान है इसलिए पासवान को नहीं कुछ होगा, ऐसा कतई कुछ भी नहीं होने वाला है। अपराधी सिर्फ अपराधी है और अपराधी को सजा मिलेगा। एकमात्र उपाय है, अपराधी को सजा मिलेगा तभी इस तरह की घटना भविष्य में आगे नहीं घटेगी, ऐसा मेरा विश्वास है।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका क्या नाम है?
मेरा नाम राजन नायक है, मैं युवा प्रदेश महासचिव।
अ, क्या लग रहा है आपका च- जो नेता है चिराग पासवान जी कहते हैं बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट, क्या यही है बिहार फर्स्ट और बिहारी फर्स्ट का?
तो उन्होंने ये मुहिम चलाई है बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट, तो अभी तक जो नहीं हो चुका है उसी की तो मुहिम चल रही है।
जी। जी।
कि बिहार को आगे ले जाना है, कैसे ले जाना है, समृद्ध बनाना है, विकसित बनाना है, तो उनकी तैयारी अब सरकार में आ गए हैं और वो प्रधानमंत्री जी से मिल कर करके इसी बातों पर विचार करके बिहार को कैसे विकसित किया जाए, इस पर काम कर रहे हैं।
विपक्ष के अभी नेता है, वो कहते हैं कि वो दलित का वोट लेके आरक्षण से जीत जाते हैं, उसके बाद दलित को बिहार में मारा जा रहा है, जलाया जा रहा है, लेकिन उनका कोई भी मिल आते नहीं है, पार्टी के द्वारा कुछ नहीं। क्या लग रहा है आपका पार्टी जल्द दलितों के लिए खड़ा?
अच्छा, आपको ऐसा लगता है कि पूरे बिहार में हमारे नेता कहीं भी कहीं कोई घटना घट जाए या फिर कहीं कोई परेशानी हो दलितों के साथ में, वहाँ नहीं पहुँचते हैं, वहाँ नहीं जाते हैं? आपने देखा होगा कि वो हर एक जगह जाते हैं और हर एक की मदद करते हैं, जितना यथासंभव मदद होता होना होता है वो करते हैं।
फिर इसका उच्च स्तरीय क्यों नहीं, दलित को हमेशा सताया क्यों जाता है? देख रहे हैं पिछले बार कुछ दिन पहले भी ये घटना हुआ था, फिर आप नवादा से बिलोंग करते हैं तो नवादा में भी एक मुखिया को गोली मारकर हत्या, वो भी दलित से समाज से आते हैं। तो क्या दलित को क्यों इतना सताया जा रहा है? क्या बिहार में दलित को रहने का अधिकार नहीं है?
बहुत बिहार में दलित को हर एक वर्ग को रहने का अधिकार है और हर एक लोग रहेंगे। बात रही सुशासन की, तो इसलिए उस पर कड़ी कार्रवाई की जा रही है ना। मान लीजिए ऐसी घटना घट गई तो अपराधियों को कड़ी से कड़ी सजा मिले, उसके लिए सरकार काम कर रही है, हमारे पार्टी के लोग भी काम कर रहे हैं और आगे आश्वासन है कि एक भी अपराधी नहीं बचेगा। जब अपराधी नहीं बचेगा तो आगे जा कर के सभी अपराधियों को ये पता चलेगा कि हम यदि कुछ अपराध करते हैं तो हम बच नहीं पाएंगे नीतीश सरकार में।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। क्या चिराग पासवान जी भी यहाँ आएंगे क्या सर?
निश्चित रूप से आएंगे। चिराग पासवान जी, बिहार में कोई ऐसी घटना बताइए जो घटना घटती और चिराग पासवान जी वहाँ नहीं गए हों, मुझे याद नहीं है। मैं लगातार पिछले दस सालों से पार्टी में हूँ, कोई ऐसी घटना नहीं घटी है जहाँ की चिराग पासवान नहीं गए। कहीं भी, चाहे शराब से जहरीली शराब पी करके मरने कांड हो, कोई दुर्घटना हो, कोई इस तरह का कांड हो, हर जगह हमारे नेता चिराग पासवान जाते हैं। बहुत जल्द इस स्थल पे भी आएंगे।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए हमारे साथ लोजपा रामविलास के बहुत सारे नेता गणमान्य थे, इनका कहना था, देखिए ये इस जगह को दौरा किया और इनका कहना था कि हम लोग जल्द ही चिराग पासवान जी यहाँ आएंगे और इन जितने भी महादलित के लोगों हैं सबको सही मुआवजा मिलेगा और सही तरीका से इनके साथ न्याय होगा। बाकी आपका क्या राय कमेंट में जरूर बताइएगा। आप देख रहे हैं KDL News, हमें सूरज कुमार, जय हिंद।